तो Primagres ने कुछ राज्यो में नए प्रदेश अध्यक्ष तो कुछ राज्यो में नए प्रभारी नियुक्त किये हैं शक्ति सिंगोहिल गुज्रात के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं हरियाना और दिल्ली के प्रभारी बने दीपक बावर्या मुंबई कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी हैं वर्षा गायकवाड, पुद्दुचेरी के नए कॉंग्रेस अध्यक्ष बने हैं वी वैद लिंगम, तिलंगाना कॉंग्रेस के सचीव बने हैं मनसूर अलिख खान शक्ति सिंग गोहिल को जगदी स्थाकोर की जगा गुजरात में अध्यक्ष बनाया गया है गोहिल पुराने समय से गुजरात की राजनीती में है और स्वर्गिये एहमद पटेल के करीबी माने जाते हैं यहां तक की पटेल के राजसभा चुनाओ के वक्त गोहिल ही उनके एजेंट भी थे यही वज़ा है कि गोहिल गुजरात के बजाए दिल्ली की राजनीती जादा करते रहे लेकिन 2024 के पहले उनको गुजरात भेजा गया इस उम्मीद में कि कॉंग्रेस का लोग सभा चुना वर्षा चार बार की विधायक हैं कि नोंकि मुंबई मिनसिपल करपोरेशन का चुनाओ होगा और अगाड़ी के साथ मिलकर मुंबई मैं लोग सभा चुनाओ की जिम्मेदारी भी मुंबई के अलावा महराष्ट के कॉंग्रेस अध्यक्ष बदलने की भी चर्चा है कि फिल अगाडी के साथ तालमेल बैठा कर लोगसभा चुनाओं की तैयारी करे इसके लिए अशोक चवहान के नाम की भी चर्चा है। कॉंग्रेस ने हरियाना में गोहिल की जगा गुजरात के ही दीपक बावरिया को प्रभारी बनाया है और उनके जिम में दिल्ली भी होगी जहां नया प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाना है जिसके लिए अरविंदर सिंग लवली देवेंदर यादव और कनहया गुमार के ना लेकिन कॉंग्रेस एक ऐसा अध्यक्ष बनाना चाहती है जो किसी गुट करना हो और जिसके लिए गहलोत और सचिन पाइलट दोनों राजी हूं इसी तरह पस्चिम बंगाल में वहां से कॉंग्रेस के एक मात्र सांसद अधीर रंजन चौधरी प्रदेश अध्यक्ष हैं ज अध्यक्ष बनाने की बात है अभी वहां के एस लागीरी अध्यक्ष हैं अब आते हैं उत्तरप्रदेश पर जहां प्रीयंका गांधी के बदले नया महासचिव बनाया जाना है प्रियंका गांधी अभी प्रभारी महासचिव हैं और उनके लिए नई जिम्मेदारी की तलास जारी है ये खरगे और राहुल गांधी को तै करना है कि कॉंग्रेस प्रियंका का उप्योग किस धैंग से करना चाहती है उत्तर प्रदेश में ब्रिजलाल खाबरी को कुछ महीनों पहले ही प्रदेश अध्यक्ष बनाये गया है और उनके साथ छे कारेकारी अध्यक्षों की भी नियुक्ति की गई है खाबरी BSP में रह चुके हैं और जालाउन से लोकसभा और बाद में राज्यसभा में भी सांसद रहे हैं ये सारी नियुक्तियां जल्दी ही होने की संभावना है साथ ही कॉंग्रेस कारे समिती का भी गठन किया जाएगा जो कॉंग्रेस की सबसे बड़ी संस्था है और सभी महतोपूर नेड़ने लेती है राइपूर में इसका चुनाव टाल दिया गया था और मनोनयन का जिम्मा कॉंग्रेस अध्यक्ष खरगे पर छोड़ा गया था दिल्ली से मनोरंजन भारती, NDTV इंडिया